Model mutual fund के इस सीरीज में आज आप लोगों के साथ हम लोग इंडेक्स फंड एक डिजाइन करेंगे, जिसमें चार इंडेक्स फंड को मैंने शामिल किया हूं। और जो लोग नए हैं उन लोगों के लिए बोल दूं, ये सीरीज में हम लोग एग्रेसिव इन्वेस्टर के लिए भी पोर्टफोलियो बनाए हैं ऑलरेडी। आप लोग जो लोग मॉडरेट इन्वेस्टर है उन लोगों के लिए भी बनाए हैं, मीडियम रिस्क वाले, कंजर्वेटिव जिन लोगों जो इन्वेस्टर बहुत ही कम, एकदम ना के बराबर लो रिस्क लेके भी पैसा मुनाफा कमाना चाहते हैं, उन लोगों के लिए भी मॉडल पोर्टफोलियो ऑलरेडी बना के वीडियो दिया गया है। मैं उस सभी का लिंक इस वीडियो का एंड स्क्रीन और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप लोग देख सकते हैं। आज इस वीडियो में हम लोग इंडेक्स फंड पोर्टफोलियो बनाएंगे, डिजाइन करेंगे और आप लोगों के साथ ये जो चारों मैंने पोर्टफोलियो बनाया इसको रेगुलरली पीरियोडिकली आप लोगों के साथ इसका परफॉर्मेंस एनालिसिस होगा। अगर कुछ चेंज करना होता है वो मैं हम लोग आप लोगों के साथ लाइव करेंगे। कुछ जब मार्केट का सिचुएशन आएगा, टॉप अप करने का, लमसम करने का, सब कुछ आप लोगों के साथ इस पोर्टफोलियो में लाइव किया जाएगा, ताकि आप लोगों को साथ सीखने को, एक लाइव एनवायरनमेंट में सीखने को मौका मिले। तो पूरा इंटरैक्टिव होने वाला है ये पूरा सीरीज, एकदम देखिएगा। तो चलिए इंडेक्स फंड शुरू करते हैं। और यहाँ पे मैंने बैक ट्रैक जैसे करता हूं आप लोगों के साथ, बैक ट्रैक करके 2019 से अगर कोई बंदा ये पोर्टफोलियो में निवेश करता, इंडेक्स फंड का ये पोर्टफोलियो में, तो वो 21% वार्षिक रिटर्न पर एनम रिटर्न उनको मिलता दस हजार रुपए का अगर वो एसआईपी करता। मैं परसेंटेज टर्म्स में दस हजार रुपए मंथली एसआईपी को ये चारों फंड में कैसे डिवाइड करना है वो भी वीडियो का एंड में बताऊंगा। उसके साथ साथ आप लोग अगर एक्टिव मैनेजली फंड करते हैं, एक्टिवली मैनेज फंड करते हैं, तो ईच मेरा जो पास जो इंडेक्स फंड है उसका ऑल्टरनेट कौन सा एक्टिवली मैनेज फंड होने वाला है वो भी मैं ईच फंड जब डिस्कस करूंगा तब बताऊंगा, ठीक है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। पहला जो फंड मैं आप लोगों के लिए लाया हूं वो है आ, थोड़ा सा large cap based index Axis Nifty hundred index fund. मैं थोड़ा सा जूम कर दूंगा आप लोगों के लिए। तो देखिए ये जो निफ्टी हंड्रेड इंडेक्स फंड है, ये निफ्टी हंड्रेड मतलब निफ्टी फिफ्टी का टॉप फिफ्टी स्टॉक तो रहता ही है, और निफ्टी नेक्स्ट फिफ्टी का जो उसका नीचे का जो फिफ्टी कंपनीज है वो लेके ही ये निफ्टी हंड्रेड इंडेक्स फंड है। तो इसमें आप बोल सकते हैं बिगेस्ट, एकदम bluest of the blue chip company भी रहेगा, और उससे थोड़ा सा कम छोटा कंपनी जो जो अभी भी ग्रोथ ट्रेजेक्टरी में है वो कंपनीज का भी एक अच्छा मिश्रण रहता है। तो उस हिसाब से निफ्टी हंड्रेड इंडेक्स फंड को आप देख सकते हैं। पोर्टफोलियो में आ जाएंगे। उससे पहले आप लोग जल्द से जल्द मैं इसका एक्सपेंस रेशियो बोल देता हूं। देखिए एग्जिट लोड कुछ नहीं है, ये एक अच्छा बात है इसमें, ये फंड में एक्सपेंस रेशियो देख सकते हैं। एक्सपेंस रेशियो बहुत ही कम है, पॉइंट वन फाइव परसेंट, मतलब बिल्कुल ना के बराबर ही मान लीजिए।
आ, उसके साथ साथ इसका पोर्टफोलियो में आ जाएंगे और उसके बाद मैं परफॉर्मेंस में जाऊंगा। पोर्टफोलियो में देखिए निफ्टी इंडेक्स है तो निफ्टी का जो टॉप 50 कंपनीज रहेगा वो तो पहले ही रहेगा, उसके बाद नेक्स्ट वाला तो रिलायंस इंडस्ट्रीज, HDFC, Infosys, ICICI ये सभी रहेगा। और परसेंटेज टर्म्स में इस ये जो टॉप 10 टॉप 20 जो स्टॉक रहेगा इसका ही दबदबा ज्यादा रहता है इंडेक्स में, आप जानते हैं। लेकिन एक बात तो श्योर है कि इंडिया का जो बिगेस्ट स्टेबल कंपनी है, बिगेस्ट बिजनेस मॉडल है, वो सब कंपनी को आपको मिल रहा है। तो एकदम लार्ज कैप बेस्ड ये फंड है, एकदम स्टेबल पोर्टफोलियो आप लोगों को लेके देगा जो लॉन्ग टर्म के लिए अच्छा है। आपका मतलब गिरते हुए बाजार में भी ये पोर्टफोलियो, ये जो स्टॉक का पोर्टफोलियो, ये जो फंड है, ये आपको एक एडेड स्टेबिलिटी प्रदान जरूर करेगा, क्योंकि ये largest of large cap based mutual fund है। अब आ जाते हैं इसका परफॉर्मेंस के ऊपर। देखिए ये जो फंड है वो नया चालू हुआ है, ज्यादा इसका हिस्ट्री नहीं है, लेकिन इंडेक्स का तो हिस्ट्री बहुत दिनों से है, बहुत सालों से है। आ, देख सकते हैं एक साल में ये 17% बोल सकते हैं, 17% से थोड़ा सा नीचे रिटर्न निकाल के एक साल में दिया है। हालांकि बाजार ऊपर से करेक्ट भी हो, हो हुआ है ब्रॉड मार्केट 10% के आसपास, उस हिसाब से रिटर्न अच्छा है। लेकिन लॉन्ग टर्म में देखा गया है निफ्टी 50 का अगर मान लेते हैं तो आपका रिटर्न देखा गया है लॉन्ग टर्म में 12 से लेके 14% पास्ट हिस्ट्री में रिटर्न दिया है। निफ्टी 100 उससे थोड़ा सा ज्यादा, यानी आपका 13 से लेके 15% एवरेज रिटर्न निकाल के दिया है लास्ट आपका जो फ्यू इयर्स में, तो सालाना रिटर्न, सीएजीआर रिटर्न, ठीक है। तो इस हिसाब से आप इस फंड को जरूर देख सकते हैं। नेक्स्ट फंड में जाएंगे, उससे पहले अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा है तो प्लीज इसको लाइक करते रहिएगा। नेक्स्ट जो मैं इंडेक्स फंड और एक लाया हूं वो है आपका स्मॉल कैप इंडेक्स। उससे भी पहले आ, मैं बोला था कि आप लोगों को लार्ज कैप में आ, मतलब एक एक फंड का ऑल्टरनेटिव एक्टिव फंड भी बताऊंगा। ये लार्ज कैप बेस्ड फंड है, आ, तो इसका ऑल्टरनेट के लिए आप दो फंड कोई भी एक देख सकते हैं। आपका आ, जो Canara Robeco blue chip fund है वो भी अच्छा है, एक्सिस ब्लू चिप फंड भी देख सकते हैं। हालांकि एक्सिस ब्लू चिप का साइज बड़ा हो गया है तो उस हिसाब से आप एसबीआई फोकस्ड इक्विटी फंड अभी भी अच्छा परफॉर्म वो उसको भी देख सकते हैं। तो ये तीनों फंड मैं बोला हूं, हालांकि एक्सिस ब्लू चिप अभी मेरा रडार में उतना नहीं आएगा, अगर आप नया इन्वेस्टर है तो उसको थोड़ा सा इग्नोर कर सकते हैं, लेकिन कनारा रोबेको और आ, आप जो अलग और एसबीआई फोकस्ड इक्विटी ये दोनों को देख सकते हैं। और अगर आप एकदम लार्ज कैप ही चाहते हैं तो Canara Robeco is a is a nearest good match, Canara Robeco blue chip fund, ठीक है।
अब आ जाते हैं नेक्स्ट आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल का स्मॉल कैप Index Fund. ये मेनली स्मॉल कैप 250 जो इंडेक्स है निफ्टी का उसको ये आ, करता है, कैटर करता है। एकदम नया शुरुआत हुआ है, दो तीन महीना ही हुआ है, इसीलिए आप एनएवी देखिएगा, ये सितंबर अक्टूबर में लॉन्च हुआ था, तब से बाजार नीचे की तरफ है, तो दस रुपए का एनएवी अभी नौ रुपए के आसपास आया है। फंड का पोर्टफोलियो आ जाते हैं, क्योंकि रिटर्न तो अब स्मॉल कैप इंडेक्स का जो रिटर्न है वही रहेगा। आ, देखिए जो मेरा फेवरेट और आप लोगों को भी बहुत लोगों का फेवरेट कंपनी रहता है IEX, Indian Energy Exchange, monopoly business है, सीडीएसएल सेंट्रल डिपॉजिटरी सर्विसेज जो डीमैट अकाउंट बनाते हैं आप लोगों के लिए, लिस्टेड कंपनी में मोनोपोली बिजनेस है, केपीआईटी आपका CG power, Crompton Greaves, BSE, Bombay stock exchange, IDFC, Radico Khaitan, Birla soft, Trident, Cyient, India Bulls thousands, आपका फिर चंबल फर्टिलाइजर, ये सब पीवीआर, ये जो कंपनीज है ये अच्छा मिड कैप कंपनी है, मिड एंड स्मॉल कैप, कुछ कुछ इसमें मिड कैप भी है, मतलब ऐसा नहीं कि फुल स्मॉल कैप है, क्योंकि ये चेंज होता रहता है। ऊपर का जो स्टॉक रहता है आ, वो थोड़ा सा जब शेयर का प्राइस बढ़ जाता है तो वो market cap wise mid cap में आ जाता है। लेकिन आ, मतलब ग्रोथ अगर देखेंगे मिड कैप स्मॉल कैप को हम इसीलिए लेते हैं पोर्टफोलियो में ताकि हम लोगों का ग्रोथ मेंटेन रहे, बरकरार रहे। तो ग्रोथ अगर देखेंगे, ये जो टॉप फाइव टॉप टेन इस पोर्टफोलियो में स्टॉक है, इस लोगों का ग्रोथ बहुत अच्छा है। मार्केट जब करेक्ट होगा ये भी मार्केट के साथ करेक्ट होगा। देखिए मार्केट अगर करेक्ट हो रहा है और ये फंड भी करेक्ट हो रहा है, उसमें कुछ परेशानी नहीं है। देखना है कि मार्केट जब ऊपर के तरफ जा रहा है तब ये कितना आउट परफॉर्म कर रहा है। Out perform in the sense आप अगर लार्ज कैप के साथ कंपेयर करेंगे तब कितना आउट परफॉर्म कर रहा है स्मॉल कैप मिड कैप, उस हिसाब से ही तो मैं लूंगा ना, अदरवाइज मैं क्यों रिस्क लूंगा। ज्यादा रिस्क मतलब आपका स्मॉल कैप मिड कैप में रिस्क लार्ज कैप से थोड़ा सा ज्यादा रहता है। मैं क्यों रिस्क लूंगा? मैं इसीलिए रिस्क लूंगा ताकि बाजार जब ऊपर की तरफ जाए तब हमारा रिटर्न भी वो जो है वो भी थोड़ा सा ज्यादा मिले, इसके लिए ही मैं रिस्क ले रहा हूं। तो उस हिसाब से ये जब बाजार ऊपर की तरफ जाता है तो small cap mid cap at least index wise देखा गया है पास्ट में आउट परफॉर्म किया है, तो इसीलिए इस इंडेक्स को आप जरूर देख सकते हैं। परफॉर्मेंस के ऊपर उतना बात ज्यादा नहीं करेंगे क्योंकि जस्ट तीन महीने का ही रिजल्ट है, उसमें भी देखिए इंडेक्स को तो आउट परफॉर्म कर ही रहा है, तो इसीलिए आप देख सकते हैं ठीक ठाक है। अगर आप लॉन्ग टर्म में देखेंगे तो मैं बोला हूं निफ्टी बारह से चौदह परसेंट रिटर्न निकाल के देता है सालाना, mid cap index small cap index उससे ज्यादा ही देता है, ठीक है, ऐसा देखा गया है लास्ट अगर आप टेन फिफ्टीन इयर्स का हिस्ट्री देखेंगे। तो चलिए आ जाते हैं इसका नेक्स्ट फंड में। उससे पहले एग्जिट लोड फिर से जीरो है और आपका जो एक्सपेंस रेशियो है वो भी बहुत ही कम है, पॉइंट थ्री परसेंट के आसपास, तो इट्स फाइन, ओके। अब आ जाते हैं इसका आपका नेक्स्ट फंड में। नेक्स्ट फंड है Nippon India Nifty mid cap 150 index fund. Main index के ऊपर फोकस कीजिए क्योंकि ये सेम इंडेक्स का आपका मोतीलाल ओसवाल का भी है, नावी इंडिया का भी एक आया है, बोला जा रहा है नावी का आपका एक्सपेंस रेशियो सबसे कम होता है, तो वन ऑफ माय फेवरेट होगा अगर एक्सपेंस रेशियो कम होता है। तो ये मेन इंडेक्स के ऊपर फोकस कीजिए। इंडेक्स है Nifty mid cap 150 index. Personally मैं बहुत पसंद करता हूं जिन लोगों का भी लॉन्ग टर्म का गोल है और फंड को उतना ज्यादा चेंज नहीं करना चाहते हैं, डे टू डे बेसिस में आप फोकस नहीं कर सकते हैं, चेंज करने का झंझट नहीं चाहते हैं, उन लोगों के लिए ये मिड कैप इंडेक्स बहुत अच्छा होता है। देखिए 76% आपका मिड कैप में है, बाद बाकी आपका लार्ज कैप में ये इंडेक्स का एलोकेशन रहता है। अदानी, टाटा पावर, वोल्टास, आपका टाटा एलेक्सी, माइंड ट्री, एम्फेसिस, पेज इंडस्ट्रीज। अब देखिए इंडिया का जो main main one of the growth trajectory वाला कंपनी है वो इसमें मौजूद है, परसिस्टेंट सिस्टम, ये सब तो बहुत ही अच्छा कंपनीज है। आस्ट्रल आपका आप जानते हैं पाइपिंग में one of the best monopoly business जैसा है इसका, तो बहुत अच्छा कंपनीज को लेके ये इंडेक्स है, तो इसको जरूर आप देख सकते हैं। और ज्यादा अगर आप लोगों को आ, मतलब फंड चेंज करने का जो मैं बोला हूं नहीं चाहिए और आप एवरेज रिटर्न से खुश है तो उस टाइप के इन्वेस्टर के लिए ही इंडेक्स फंड जरूरी होता है, ठीक है। अब देखिए वन ईयर में रिटर्न देखिए 20% के आसपास, हाँ 150 मिड कैप के थोड़ा सा ये अंडर परफॉर्म किया है, शायद हो सकता है, देखिए एक्सपेंस रेशियो ज्यादा नहीं है लेकिन थोड़ा सा ट्रैकिंग एरर इसमें है, इसीलिए मैं बोल रहा हूं अगर आप लोगों को दूसरे कंपनीज मोतीलाल ओसवाल का भी देखेंगे, उसको भी देखा, वहां पे भी ट्रैकिंग एरर था, ट्रैकिंग एरर आता है कभी-कभी, तो ये नावी का जो लॉन्च हो रहा है जिसका एक्सपेंस रेशियो बोला जा रहा है कम होगा, आ, उसका निफ्टी 50 का जो इंडेक्स है नावी का उसका तो point zero, zero point zero six percent है, तो वो जब लॉन्च होगा तब देखेंगे। लेकिन मैं बोलने का मेन बॉटम लाइन है कि निफ्टी 150 जो मिड कैप इंडेक्स है उसके ऊपर आपको फोकस करना है, उसके ऊपर आपको जरूर एक फंड लेना चाहिए अपने पोर्टफोलियो में लॉन्ग टर्म के लिए, ठीक है। मैं इसका ऑल्टरनेट एक्टिवली मैनेज फंड क्या होगा, अगर आप प्रीवियसली स्मॉल कैप जो इंडेक्स देखे थे उसका अल्टरनेट फंड के हिसाब से आप कनारा रोबेको स्मॉल कैप फंड ले सकते हैं, आप एक्सिस स्मॉल कैप फंड ले सकते हैं, एसबीआई स्मॉल कैप भी आज के दिन में अच्छा है। हालांकि उसमें क्या है, उसमें रिटर्न बहुत ऊपर नीचे होता है, मतलब एक साल तो ज्यादा अंडर परफॉर्म कर गया, नेक्स्ट साल एकदम आउट परफॉर्म कर गया, ऐसा। तो वो टाइप का इन्वेस्टर है तो देख सकते हैं, नहीं तो आपका एसबी, आपका Canara Robeco small cap fund और आपका एक्सिस स्मॉल कैप फंड अच्छा है। आप आ जाते हैं आप मिड कैप में, मिड कैप में वही एक्सिस मिड कैप फंड अच्छा है, पीजीआईएम का भी मिड कैप एक फंड है वो अच्छा है, उसके साथ साथ मीरे एसेट का जो मिड कैप फंड है वो भी अच्छा है। ये तीनों फंड में से कोई भी एक फंड अच्छा माना जाएगा एक्टिवली मैनेज्ड फंड में, ठीक है। अब आ जाते हैं हमारा लास्ट फंड में। उससे पहले वीडियो को प्लीज लाइक करते जाइएगा, भूलिए ना, भूलिएगा मत अगर आपको अच्छा लग रहा है। चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा।
चलिए आ जाते हैं नेक्स्ट लास्ट फंड में, और उसके बाद मैं आप लोगों को एलोकेशन दस हजार रुपए को कैसे ये चार फंड में डिवाइड करना है वो भी परसेंटेज टर्म्स में बताऊंगा। ये जो मैं इंडेक्स लिया हूं ये थोड़ा सा अलग से मैं लिया हूं और इसमें मैं एलोकेशन कम से कम रखने का आप लोगों को मैं सजेस्ट करूंगा। क्यों मैं बोल रहा हूं, ये जो इंडेक्स है ये दे, मतलब देने के टाइम में तो बहुत अच्छा देता है, मतलब जब बाजार एकदम बुलिश जाता है तो ये मतलब बहुत जबरदस्त आउट परफॉर्म करता है। मतलब मान लीजिए बाजार नॉर्मल टाइम में आपका वन परसेंट ऊपर गया तो ये आप देखेंगे तीन चार परसेंट भी ऊपर जा सकता है, मतलब ऐसा है कंपेरेटिवली देखा जाए तो, क्योंकि यहाँ पे बहुत सारा ऐसा हाई बीटा वाला स्टॉक है जो और आपको मतलब बहुत ऊपर नीचे देखेगा। सेम चीज जब बाजार नीचे भी जाता है, कुछ साइकिल चेंज होता है, तो यहाँ पे जो स्टॉक है वो नीचे के तरफ भी ज्यादा आता है, तो इसमें जो वोलेटिलिटी है वो बहुत ज्यादा है। और कुछ कुछ टाइम में कुछ इन्वेस्टर ज्यादा वोलेटिलिटी को वोलेटिलिटी को हैंडल नहीं कर पाते हैं, तो वो जो लोग वोलेटिलिटी को हैंडल नहीं कर पाते हैं वो लोग इसको अवॉइड कर सकते हैं, ठीक है। आप तीन ही फंड लेके चलिए ना, तीन फंड में आपका पूरा मार्केट कवर हो रहा है। हंड्रेड फंड स्टॉक है आपका निफ्टी हंड्रेड इंडेक्स में, आपका स्मॉल कैप इंडेक्स हो गया, मिड कैप हो गया, उसमें ही एलोकेशन को प्लस माइनस करके बना सकते हैं। आपको अलग से इसको कूद के लेना ही है, अगर आप वोलेटिलिटी को हैंडल नहीं कर पाते हैं तो इसको लेने का जरूरत नहीं है। अगर लीजिए और ध्यान में रखिए ये वोलेटिलिटी रहेगा तो लॉन्ग टर्म के लिए ठीक ठाक रहेगा, लॉन्ग टर्म में स्मूथ आउट होता है, लेकिन शॉर्ट टर्म में बहुत ज़्यादा वोलेटिलिटी रहता है। एलोकेशन कम रखिए, मैं इसमें भी ऐसा ही किया हूं। तो ये जो इंडेक्स है निफ्टी 200 मोमेंटम 30 इंडेक्स, ठीक है, इसमें क्या होता है, निफ्टी का जो टॉप 200 कंपनीज है उसमें जो 30 स्टॉक का मोमेंटम सबसे ज्यादा है, मोमेंटम मतलब ऊपर की तरफ भी मोमेंटम, नीचे की तरफ भी मोमेंटम, ठीक है, मोमेंटम मीन्स वो से ही कैलकुलेट किया जाता है, तो वैसे मोमेंटम वाला जो टॉप 30 वाला स्टॉक है उसको लिया जाता है और उसको लेके एक इंडेक्स बनाया गया है, उसको हम ये बोलते हैं। पोर्टफोलियो में आ जाते हैं। पोर्टफोलियो में देखिए, और ये चेंज होता है, डायनामिकली चेंज होता है ये इंडेक्स। देखिए आप, State Bank of India, Tata Power, Tata Motors, Bharti, Grasim, Titan company, Adani Enterprise, आप देख के ही पता चलेगा। स्टेट बैंक को तो शायद उतना ज्यादा नहीं, लेकिन आप देख सकते हैं टाटा पावर, आपका टाइटन कंपनी, आपका आ, जो भारती एयरटेल, टाटा मोटर्स, टाटा मोटर्स तो कब कुछ कुछ दिन चार पांच परसेंट भी भाग जाता है और रिजल्ट रिजल्ट खराब हो तो पांच परसेंट छह परसेंट गिर भी जाता है, तो उस हिसाब से वोलेटिलिटी रहता है। अपोलो हॉस्पिटल ये भी ऐसा है, तो ऊपर के तरफ जाने का तो ये लोगों का देखिए मोमेंटम अच्छा रहता है, लेकिन कभी-कभी ये होगा नहीं कि हमेशा होगा, कभी-कभी गिरने के टाइम भी आपको मतलब दुख नहीं होना है कि मैं मोमेंटम 30 लिया तो हमेशा मेरा ऊपर ही जाएगा स्टॉक प्राइस या mutual fund का प्राइस, ऐसा नहीं है, ठीक है। हाई वोलेटिलिटी इससे एक्सपेक्ट कर सकते हैं। टेक महिंद्रा, आपका इन्फोसिस, अब स्टॉक देखिए, Apollo hospital, Mindtree, Wipro, SRF बहुत अच्छा कंपनी है एसआरएफ, वेदांता आपका अभी बहुत अच्छा परफॉर्म किया। ये जो आपका मेटल साइकिल चल रहा है इसमें वेदांता अच्छा परफॉर्म किया, L N T Infotech technology, तो टेक्नोलॉजी का दबदबा भी है। देखिए आप टेक्नोलॉजी में माइंडट्री, टेक, टेक महिंद्रा, विप्रो, अच्छा अच्छा कंपनी ये पोर्टफोलियो में है, मतलब ये इंडेक्स में है, तो बहुत अच्छा है। और थर्टी स्टॉक ही है, मतलब आप देख सकते हैं United Spirits, Havells India, Dixon Technologies, ये तो मतलब one of the out performing stock रहा लास्ट एक दो साल में। तो आप देख सकते हैं थर्टी स्टॉक है, तो कंसाइज पोर्टफोलियो, एकदम फोकस्ड पोर्टफोलियो है और आपका मोमेंटम भी, रिटर्न भी अच्छा है, तो इसको भी आप जरूर देख सकते हैं। चार फंड हो गया। अब आ जाते हैं कि फंड को अब कितना करके हम लेंगे, मतलब कितना करके एलोकेशन करेंगे, तो वो वो बहुत अच्छा। मैं देखिए मैं और इस मॉडल पोर्टफोलियो सभी में मैं किसी का एक तारीख को फर्स्ट मंथ का जो पहला बिजनेस डे होता है उसमें एसआईपी को कैलकुलेट किया हूं यहाँ पे ये मॉडल बैक ट्रैकिंग कर, करने के लिए। जब भी मतलब अगर फर्स्ट आपका हॉलीडे है, सेकंड हॉलीडे है, तो नेक्स्ट जो वाला जिन जो बिजनेस डे है, ठीक है, मंथ का पहला बिजनेस डे में आपका एसआईपी एग्जीक्यूट होगा, ऐसा ही हमने किया है। तो यहाँ पे देखिएगा कैसे मैंने ये यहाँ पे डिवाइड किया है। देखिए ये ये जो हजार रुपए मैंने यूटीआई जो मोमेंटम इंडेक्स में रखा है, यानी टेन परसेंट, दस हजार का एसआईपी है, यानी उसका टेन परसेंट आप मोमेंटम थर्टी फंड में रखिए। ज्यादा वोलेटिलिटी अगर सम, आ, मतलब आ, बर्दाश्त नहीं होता है, नहीं तो जिन लोगों का मतलब ठीक है वो लोग थोड़ा सा एलोकेशन को बढ़ा भी सकते हैं, नो इश्यूज। स्टॉक अच्छा है, फंड अच्छा है। आ जाते हैं Nippon India mid cap, mid cap में 2000 यानी 20 परसेंट, आपका स्मॉल कैप, स्मॉल कैप में भी 20 परसेंट और ज्यादा यानी 50 परसेंट एलोकेशन जो है वो लार्ज कैप में किया गया है 5000 रुपीज। यानी ये Index Fun तो है इन पोर्टफोलियो, लेकिन लेकिन ये पोर्टफोलियो में लार्ज कैप बेस्ड एक पोर्टफोलियो बनाया गया है, ठीक है। तो ये ऐसा नहीं है कि एकदम रिस्क लिया गया है, बहुत ज्यादा रिस्क नहीं, इसमें एक सभी टाइप का फंड है, स्मॉल कैप भी है, मोमेंटम थर्टी वाला है, सब है, लेकिन इसका जो टिल्ट है वो लार्ज कैप बेस्ड है। तो ये नॉर्मल इन्वेस्टर लोगों के लिए बहुत अच्छा है। उन लोगों को, उन लोगों का बात ध्यान में रख के ही मैंने ये पोर्टफोलियो बनाया है जो आपका यहाँ पे है, नहीं तो मैं यहाँ पे एलोकेशन और बढ़ा देता। तो अगर आप देखिए, आप लोग अगर थोड़ा सा एग्रेसिव इन्वेस्टर है और Index Fund लेके काम करना चाहते हैं तो यहाँ पे 20 परसेंट मैं बोला, इसको आप बढ़ा सकते हैं। लेकिन यहाँ पे मैं जो फंड कंसीडर किया हूँ नॉर्मल इन्वेस्टर के लिए एक large cap based core portfolio जैसा मैंने आप लोगों के लिए किया हूं, उसमें भी आप देखिए 21 परसेंट पर एनम रिटर्न मिल रहा है। मैं अगर वहां पे एलोकेशन बढ़ा देता रिटर्न के चक्कर में कि मोमेंटम 30 में बढ़ा दो, ये बढ़ा दो, तो ये 30 परसेंट से भी ऊपर चला जाता है। मिड एंड स्मॉल कैप में एलोकेशन अगर बढ़ा देता तो ये 30 परसेंट से भी ऊपर चला जाता पर एनम रिटर्न। मुझे वो रिटर्न दिखाने के चक्कर में मैं क्वालिटी को नहीं हिट करूंगा। मेरा यहाँ पे मेन मकसद है कि आप लोग एक स्टेबल पोर्टफोलियो बनाइए, इंडेक्स फंड को लेके प्ले कीजिए। और हम यहाँ पे ऐसे करेंगे ना, मार्केट जब नीचे आएगा टॉप अप करेंगे, थोड़ा सा सपोर्ट में और ज्यादा पैसा देंगे, तो उससे क्या होगा, हमारा रिटर्न और भी ज्यादा बढ़ेगा। जो नॉमिनल रिटर्न है, ये तो नॉमिनल रिटर्न है नॉर्मल एसआईपी करते, लेकिन जब हम टॉप अप करेंगे बाजार के निचले हिस्सों में, जो जो मैं आप लोगों के साथ ये पोर्टफोलियो का पूरा जर्नी में आप लोगों के साथ रहूंगा, आप लोगों को करूंगा, जब जब मार्केट में वो अपॉर्चुनिटी आएगा चार्ट में दिखा के मैं करूंगा इस पोर्टफोलियो में जब डालना है, तो वो सब जब टॉप अप लमसम करेंगे तो ये जो नॉमिनल रिटर्न देख रहे हैं ये और भी ज्यादा अच्छा होगा, ठीक है, और भी अच्छा हो सकता है। ये तो 2019 से है, तो ऐसा करके आप अगर देखना चाहते हैं तो इंडेक्स फंड को जरूर कंसीडर कर सकते हैं। मैं हर फंड का एक ऑल्टरनेट भी दिया हूं। यूटीआई निफ्टी ये मोमेंटम का कोई ऑल्टरनेट नहीं होता है, इसके लिए आप एक मल्टी कैप या फ्लेक्सी कैप जैसा कर सकते हैं, रख सकते हैं, क्योंकि ये एक यूनिक चीज है, ये एक यूनिक इंडेक्स है, तो उसका कोई ऑल्टरनेट एक्टिव फंड में आप उतना बोल नहीं सकते। आप कोई ग्रोथ ओरिएंटेड फंड जैसे कि एक्सिस ग्रोथ अपॉर्चुनिटीज फंड, उसको नियर नियर मैच आप बोल सकते हैं, लेकिन ये थोड़ा सा अलग सा ही इंडेक्स है, ठीक है। तो प्लीज वीडियो को लाइक शेयर जरूर कीजिएगा, और ये तीनों पोर्टफोलियो का और भी जो पोर्टफोलियो है कंजर्वेटिव, एग्रेसिव और मीडियम रिस्क वाला, उसका लिंक आपका वीडियो का एंड स्क्रीन में स्क्रीन में आ जाएगा, क्लिक करके जरूर देखिएगा। वीडियो को अगर अच्छा लगे तो लाइक शेयर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।